Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों, आप लोगों के लिए मैं फिर से आप लोगों के डिमांड पे दोस्तों पर्सनल स्टॉक लेके आ गया हूं RBL Bank लिमिटेड। अब देखिए, आप लोगों को मैंने पिछले वीडियो में क्या क्या कहा था, उसके बाद एग्जैक्ट वही हुआ है दोस्तों। आप लोगों के लिए फिर से इसके अंदर बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल गया है। बाइंग करने के लिए अच्छे लेवल पे, अच्छे पोजीशन पे आप लोगों को स्टॉक मिल रहा है, कम से कम दाम में मिल रहा है दोस्तों। जो पहले ज़्यादा से ज़्यादा दाम में मिल रहा था मार्केट में, अब बहुत कम दाम में मिल रहा है। अब इसको आप एंट्री करने की कोशिश करिए, जो आप लोगों को मैंने पहले ही बता दिया था। 180, 180 के लेवल के नीचे आप लोगों का एंट्री होगा। आप फ्राइडे के दिन मार्केट में देख सकते हैं 180 के बिलो चले गया है और 180 के नीचे ही स्टॉक ने क्लोजिंग दी है दोस्तों। मेरे कहने पे आप एंट्री करें तो ये एंट्री पे रुकिए, इसके अंदर जो भी रिवर्सल आएगा हम लोग इसके अंदर एवरेज करने की कोशिश करेंगे और फिर से पिछली बार के जैसा ही डबल प्रॉफिट मारने की कोशिश करेंगे दोस्तों। चलिए वो लेवल्स किधर होंगे, कैसे होंगे, एवरेज कैसे करें, आपको आगे चल के वीडियो में बता दूंगा। और एक छोटी सी बात है दोस्तों, मेरे पिछले वीडियो के अंदर मैंने टारगेट्स बताए थे, उसके दूसरे दिन ट्रेड करने के लिए वो टारगेट्स पे भी आपने ट्रेड करा होगा तो आपको अच्छा सा अच्छा मुनाफा हुआ होगा दोस्तों। अगर आपने ट्रेड नहीं किया, अगर आपने पहले बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, आप क्या करिए, आप मेरे पिछले वीडियो पे जाइए RBL Bank के पे एक दो मिनट का टाइम निकालिए दोस्तों, प्रूफ बहुत इंपॉर्टेंट है। आप क्या करिए, मेरे पिछले वीडियो में जाइए, उस वीडियो के अंदर जो भी मैंने टारगेट्स बताए थे उसके ऊपर पेपर वर्क करिए। सच्ची में उसके दूसरे दिन वो वाले टारगेट्स अचीव हुए न हुए आपको पता चल जाएगा। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। दोस्तों देखिए, आप लोगों को पिछले वीडियो में ही बार बार क्यों कह रहा था दोस्तों, मेरे कहने पे एंट्री एंड मेरे कहने पे आप एग्जिट करेंगे तो 190 लेवल पे आपको बहुत अच्छा सा प्रॉफिट हुआ है, डबल से डबल प्रॉफिट हुआ है। बस आप एग्जिट कर लीजिए स्टॉक के अंदर। बार बार क्यों बता रहा था दोस्तों, क्योंकि स्टॉक के अंदर रिवर्सल आने वाली थी। आप लोगों को चार्ट एनालिसिस करा, करके भी डबल प्रूफ दे दिया था कि स्टॉक में रिवर्सल आएगा, बॉटम लेवल पे जाएगा दोस्तों, या ये हंड्रेड परसेंट बॉटम लेवल पे टच करने की कोशिश करेगा। एंट्री मत कीजिए, मत कीजिए। देखिए उसका रिजल्ट आप लोगों के सामने आ गया है, स्टॉक रिवर्सल ले लिया है, आप लोगों के लिए फिर से अच्छी सी अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी दे दिया है दोस्तों। देखिए बिलो 180 के नीचे बाइंग कहा था, 175 के नीचे भी गया, तो अब जबरदस्त बाइंग करिए, सही पोजीशन है बाइंग करने का RBL Bank.
बार बार बता रहा था। देखिए 173 तक गया था, यानी 175 का लेवल भी ब्रेक कर चुका है दोस्तों। अब इसके अंदर स्ट्रैटेजी क्या होगा, वीकली टारगेट्स क्या होंगे, शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या होंगे, लॉन्ग टर्म के तो आपको पता है मेरे 210, 240, 270, 330 के लेवल तक मेरे लॉन्ग टर्म टारगेट्स थे। अब इसके अंदर फिर से नए वाले short term targets and weekly target बताने वाला हूँ। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं वीडियो के अंदर। उससे पहले दोस्तों फोर्टीन्थ अगस्त 2020 फ्राइडे के दिन RBL Bank का क्लोजिंग प्राइस था दोस्तों 177.20 पैसा, डे हाई था 187.40 पैसा एंड डे लो है 173.95 पैसा। चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं चार्ट एनालिसिस पे। दोस्तों आप लोगों को पहले से ही पता है, आप मेरे वीडियोस को फॉलो कर रहे हो तो मैं विदाउट प्रूफ बात ही नहीं करता हूं। अब देखिए एक का भी ये एक बार इसके अंदर जो अप लेवल टच हो गया था, जब मैंने आप लोगों को 190 लेवल के एग्जिट बताए थे बिलो 165 170 के नीचे एंट्री कराने के बाद, उसके बाद मुझे एक थोड़ा सा फिशी लग रहा था दोस्तों। जैसे प्रद्युमन बोलता है दया कुछ ना कुछ गड़बड़ है, मुझे भी ऐसा ही कुछ गड़बड़ दिख रहा था, अंदर कुछ ना कुछ था पर बाहर कुछ भी नहीं दिख रहा था। जैसे हमारे सीरियल्स में बताते हैं वैसा ही इस स्टॉक में भी चला है दोस्तों। वो कैसे, वो देखिए इसके अंदर आप देख सकते हैं ये एक ही लेवल पे ट्रेड कर रहा था जब इसके अंदर ओवर बाइंग हो रही थी। ठीक है भाई 190 पे आपने चलो टच कर दिया है। अब इसके अंदर रिवर्सल होने वाली थी क्योंकि अब एक बार अप ट्रेंड में अप लेवल टच करेगा तो अगर इसके अंदर कुछ ना कुछ न्यूज आएगा, कुछ ना कुछ इसके अंदर लोचा होगा, जब भी इसके अंदर फिर से हम लोगों को अपर ट्रेंड या डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा। उसके बाद भी स्टॉक अब इसके अंदर देखिए एक ही लेवल पे जाता हुआ दिख रहा था, ब्रेकआउट नहीं लिए जैसा, रिवर्सल नहीं लिए जैसा कैंडल चार्ट में बता रहा था। पर आरएसआई में आप देख सकते हैं लगातार इसके अंदर ओवर सेलिंग हो रही थी दोस्तों, लगातार ओवर सेलिंग हो रही थी। चाहे तो ये स्टॉक हम लोगों को तेरह तारीख यानी थर्टीन अगस्त को ही बॉटम लेवल टच करते हुए दिख सकता था, पर देखिए इसने झांसा दिया है अप ट्रेंड जाने का, उसके बाद डायरेक्ट नीचे बॉटम लेवल टच करता हुआ दिखा है। अब प्रूफ के तौर पे अभी भी बता रहा हूं दोस्तों, पिछले वीडियो में जो मैंने चार्ट एनालिसिस करके आप लोगों को बताया था वही आप आज के दिन भी देख सकते हैं। उसके अंदर जो जो भी मैंने बताए थे दोस्तों, इसके अंदर बाइंग मत करिए, रिवर्सल जाएगा बिलो 180 175 के नीचे एंट्री करिए, क्योंकि स्टॉक नीचे जाता हुआ भी दिखा तो इसके अंदर हम लोग एवरेज करेंगे, एवरेज करके 190 पे हम लोग ओवरऑल प्रॉफिट यानी डबल प्रॉफिट कमाएंगे दोस्तों। देखिए अब इसके अंदर आपके शॉर्ट टर्म टारगेट हो गया है 190, क्योंकि इसके अंदर हम लोगों को प्रॉफिट मिल रहा है ट्वेंटी रुपीज़ टू फिफ्टीन रुपीज़ का, जो ये स्टॉक के लिए बहुत बड़ी बात है। हम लोगों को fifteen to twenty rupees profit देना। अगर स्टॉक रिवर्सल भी चले गया आएगा दोस्तों, कुछ भी परेशान होने की जरूरत ही नहीं है। स्टॉक मार्केट में बस पैनिक होना एक हम लोगों का दिमाग में माइंड सेट हो जाता है कि स्टॉक रिवर्सल जाएगा तो रिवर्सल ही जाएगा। दोस्तों देखिए कौन सा भी stock ten to twenty rupees up trend मारता है तो इसके अंदर उसको नाइन रुपीज या फिफ्टीन रुपीज़ तो रिकवर करने के लिए होता है। हम लोगों को बस standard profit four to five rupees ही हम लोगों को स्टैंडर्ड प्रॉफिट देगा, जो ओवरऑल हम लोगों के उसमें पोर्टफोलियो में बनता रहेगा। अगर ये डेली हम लोगों को twenty to fifteen rupees profit देता ही रहेगा तो कंपनी का हालत क्या होगा, हम लोगों को वो लालच लग गया तो हम लोगों का हालत क्या होगा। इसके लिए स्टॉक मार्केट के अंदर कभी भी एंट्री एंड एग्जिट लेवल पे ठहरना चाहिए। अगर हम लोग सोच के रुकेंगे और दो रुपये ऊपर जाएगा तो हम लोग इसके अंदर एग्जिट करेंगे तो देखिए वही गलती होगी हमारी। उसके बाद स्टॉक रिवर्सल जाता हुआ दिखेगा लगातार टेन टू ट्वेंटी रुपीज। जब हम लोग अफसोस होंगे यही सोच के कि डिप्रेशन में चल जाएंगे कि यार यार हम लोगों को तो ऊपर ही सेल कर देना चाहिए था, गलत कर दिया है ऊपर सेल नहीं करके। ऐसे डिप्रेशन में कभी भी मत जाइए दोस्तों, बस एंट्री एंड एग्जिट लेवल पे आप ठहरे रहिए, एंट्री करते रहिए, एग्जिट करते रहिए। लॉन्ग टर्म टारगेट्स आपको बता चुका हूँ, स्टॉक 177 के पास है, आपका वीकली टारगेट होगा 182 के पास दोस्तों। अगले हफ्ता आप 182 के लिए मंडे के दिन भी बाई कर सकते हैं। 182 फोर फाइव रुपीज़ के प्रॉफिट के साथ आप एग्जिट हो जाइए वीकली टारगेट के अंदर। स्ट्रैटेजी आप लोगों को बता चुका हूं दोस्तों, फाइव टू सेवन रुपीज़ की स्ट्रैटेजी है, यानी रिवर्सल जाता हुआ दिखा तो इस स्टॉक के अंदर हम लोग प्रॉफिट कमाना चाहते हैं डबल। अगर रिवर्सल गया तो ही दोस्तों, अगर ये एग्जैक्ट लेवल पे टच हो रहा है तो नॉर्मल प्रॉफिट से भी हम लोग एग्जिट हो जाएंगे। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, जाइए लिंक को हिट करिए और ज्वाइन कर लीजिए मेरा telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए। और एक छोटी सी बात है दोस्तों, इंट्राडे के अंदर हम लोग को प्रॉफिट लॉस होते ही रहता है, उसको लेके ही चलना चाहिए। दोस्तों मैं टारगेट निकाला हूँ सेवनटीन्थ अगस्त मंडे 2020 के लिए। मंडे के दिन बाइंग का पोजीशन बने, सेलिंग का पोजीशन बने, आप मेरे टारगेट लेके चल सकते हैं। मंडे के दिन ट्रेड करने के लिए अभी आप स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। देखिए अगर आप पेपर वर्क करना चाहते हैं, पहली बात तो दोस्तों अगर आप स्टॉक मार्केट के लिए नए हैं, मेरे टारगेट्स के लिए भी नए हैं, तो आप पेपर वर्क करना चाहते हैं तो मंडे से स्टार्ट कर दीजिए। पेपर वर्क दोस्तों एक हफ्ता दो हफ्ते से एग्जिट करने की कोशिश मत करिए। पेपर वर्क में एक महीने तक पेपर वर्क करिए और पेपर वर्क करते हुए स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट छूटा है तो कितना कम प्रॉफिट हो रहा है, आप लोगों को समझ में आ जाएगा। ऐसा क्यों दोस्तों, क्योंकि एक हफ्ते में तो हम लोग को प्रॉफिट एंड लॉस कुछ भी समझ में नहीं आ जाएगा, हम लोग को समझ में आएगा तो एक महीने में समझ में आ जाएगा कि ओवरऑल प्रॉफिट क्या हो रहा है, ओवरऑल नुकसान क्या हो रहा है दोस्तों।